नमस्कार तो पिछली वीडियो में अपन ने कवर कर लिया था कि बैटल ऑफ गॉड्स आई हुई, जिसके अंदर एमन टारगेरियन और डेमन दोनों ही साइड के ग्रीन्स और ब्लैक्स के मैन मैन वॉरियर मर गए और उनके ड्रैगन्स भी। तो इस वीडियो में बात करेंगे कि इसके बाद में क्वीन रेनिरा के साथ में Kingslanding में क्या चल रहा था। तो वीडियो को शुरू कर देते हैं फुल house of dragon के स्पॉयलर्स के साथ में। इधर Kingslanding में हर गद्दारी के साथ में क्वीन रेनिरा खुद को अकेला महसूस कर रही थी और अब तो हर किसी के ऊपर उसने धीरे धीरे शक करना शुरू कर दिया और उसके ट्रस्टवर्ती लोगों का सर्कल दिन ब दिन छोटा होता जा रहा था। इसने जिस टर्न क्लोक को शक के आधार पर पकड़ने का ऑर्डर दिया था, एडम वलेरियन, वो अब यहाँ से भाग चुका था। लेकिन रेनिरा का एडम वलेरियन के ऊपर शक करना गलत प्रूव हुआ। थोड़े दिनों में इसको अपनी गलती का आभास हो गया। अभी भी रेनिरा कभी कभी वाइट वॉर्म से मिलती थी और उससे कुछ सजेशंस लेती थी। अब एडम वलेरियन और नेटल्स जो भी इनके नए ड्रैगन राइडर्स थे, वो सारे बास्टर्ड ही तो थे टारगेरियन लोगों के। इसीलिए रेनिरा अब बास्टर्ड लोगों से नफरत भी करती थी। लॉर्ड बार्थिमस केल्थिगार, मास्टर ऑफ कोइन, ये अब एक नया टाइप का टैक्स लेके आते हैं Kingslanding के अंदर। ये टैक्स उन बच्चों के पेरेंट्स के ऊपर होता था जिनके कोई शादी नहीं हुआ हो, यानी कि शहर के अंदर कोई भी अपना बास्टर्ड पैदा नहीं कर सकता, और अगर ऐसा हुआ तो उसके पेरेंट्स क्राउन को टैक्स देंगे। इससे एक तीर दो निशाने थे, क्राउन के पास में पैसा भी आएगा और Kingslanding के अंदर फालतू बास्टर्ड ज़्यादा नहीं होंगे। रेनिरा के लिए गद्दारों के ऊपर शक करने के अलावा अभी बहुत सारे काम थे Kingslanding के अंदर। उसने जैसे ही एडम वलेरियन को पकड़ने का ऑर्डर दिया था, उसी के साथ में उसने एक ड्रैगन और ड्रैगन राइडर ही नहीं खोया, इसके अलावा उसने हैंड ऑफ द क्वीन भी खो दिया, यानी कि लॉर्ड कोर्लस वलेरियन। अब ड्रैगन स्टोन से जो शिप में भर के यहाँ पर सेना आई थी पूरी Kingslanding में, वो ब्लैक्स की सेना में 50% सोल्जर्स तो कोर्लस वलेरियन के ही थे। तो इन हाउस वलेरियन के सोल्जर्स को पता चला कि हमारे लीडर कोर्लस वलेरियन को तो इसने बंद कर रखा है जेल के अंदर, तो इन लोगों ने भी रेनिरा का कोज को अपना समझना और इसको सपोर्ट करना बंद कर दिया। कई सारे वलेरियन सैनिक कॉबलर स्क्वायर जो जगह है वहाँ पर जाके शिपर्ड की स्पीच सुनने लग गए और उन लोगों के साथ में मिल गए। तो बाकी कई सारे सैनिकों ने गेट्स को जैसे तैसे पार करके हाउस वलेरियन के ऑफिशियल किले ड्रिफ्ट मार्क की तरफ जाने की कोशिश की। सी स्नेक को जेल में डालते वक्त ही रेनिरा ने अपनी 50% सेना को खो दिया था। अब लॉर्ड कोर्लस वलेरियन के दो स्वॉर्न प्रोटेक्टर्स होते हैं, सर डेनेस वुडराइट और सर थोरेन ट्रू। ये दोनों कोर्लस वलेरियन के कुछ ज़्यादा ही लॉयल होते हैं। ये कोशिश करते हैं जिन कालकोठरियों के अंदर जेल के अंदर बंद कर रखा है कोर्लस वलेरियन को, हम जाके उसको छुड़ा लेते हैं और उसको वापस ड्रिफ्ट मार्क ले जाएंगे। इनका प्लान होता है सर थोरेन ट्रू, वो एक होर के साथ में डेली सोते होते हैं, तो उसी के बदौलत हम मिस्ट्री के साथ में धोखेबाजी करेंगे और उससे चाबियाँ वाबियाँ लेकर हम जेल में जाके कोर्लस वलेरियन को छुड़वा लेंगे। अब ये कोशिश करके आधे तो जाते हैं लेकिन पूरा नहीं जा पाते, उससे पहले इनको पकड़ लिया जाता है और उसके बाद में अगली सुबह इन्हें रेड कीप के वहीं पे सबके सामने वहीं पे लटका दिया जाता है फांसी के ऊपर। अब इन दोनों नाइट्स को जिस दिन लटकाया गया उसी शाम को सूरज ढलने के बाद में, ज़्यादा रात नहीं हुई थी, उसी टाइम पर रेड कीप के अंदर एक अलग इवेंट हो जाता है।
होता यूँ है कि queen Helaena Targaryen, Aegon second usurper की पत्नी और उसकी बहन, वो अपने कमरों में इतने दिनों से नज़रबंद होती है। वैसे उसका किसी से कुछ लेना देना तो होता नहीं है, वैसे भी उसकी मानसिक अवस्था तो बिल्कुल सही है नहीं, तो वो किसी से बात करती नहीं थी। इतने दिनों से उसने किसी से बात नहीं की थी, बस केवल वो उसके कमरे में बंद रहती थी। उसने अपनी खिड़की को खोला और वो उस खिड़की से नीचे की तरफ कूद गई। नीचे की तरफ बहुत सारे भाले लगे हुए थे जिसके ऊपर वो गिर के मर गई। ये इवेंट बहुत ज़्यादा शॉकिंग था हर किसी के लिए, क्योंकि अभी 21 साल की हेलेना टारगेरियन अचानक से ऐसे मानसिक अवस्था तो उसकी सही है नहीं, कूद के मरी क्यों है? अगर उसको रेनिरा के यहाँ पे कैद नहीं रहना था तो वो आधे साल तक तो रेनिरा के यहीं पे थी अपने कमरे में नज़रबंद, तो फिर वो अब जाके क्यों कूदी है? आज ही की रात उसने अपनी लाइफ क्यों ख़त्म की? इस पर मशरूम द फेंकू आदमी अपन को बताता है कि ये ब्रोथल क्वीन थी। अगर तुम्हें याद हो तो मिस्ट्री ने बहुत पहले रेनिरा को प्रपोज नहीं किया था कि अपन ऐसा करते, एलिसेंट और हेलिना ये दोनों बहुत ज़्यादा बास्टर्ड बास्टर्ड कहती रहती है ना आपके बेटों को, तो इन दोनों को ब्रोथल के अंदर भेज देते और जब तक इनके पेट के अंदर एक बच्चा नहीं हो जाता बास्टर्ड तब तक हम इनको वापस नहीं लेके आएंगे। तो मशरूम कहता है कि हेलेना टारगेरियन ब्रोथल्स की लाइफ से परेशान हो चुकी थी और अभी इसके पेट के अंदर एक बास्टर्ड बच्चा भी था, इसी से परेशान होकर ये उस टाइम पर सुसाइड कर लेती है। लेकिन तुम जानते हो मशरूम तो फेंकू आदमी है, इस बात पर अपन ने पहले भी कहा था कि ब्रोथल क्वीन जैसा कुछ हुआ भी नहीं था और शायद हुआ सच में भी नहीं होगा। हिस्ट्री का एक और अकाउंट लिखता है जो सुबह दोनों नाइट्स को फांसी के ऊपर लटकाया गया था वो बहुत ज़्यादा तड़फ तड़फ के मरे थे और वो रेड कीप के अंदर ही हुआ था, तो शायद इसने उन दोनों को देख लिया, तो इसकी मानसिक अवस्था तो बिल्कुल पहले से सही है नहीं, डिस्टर्ब है ये थोड़ी, तो इसलिए खुद के इसने अपनी आत्महत्या कर ली। लेकिन ये अकाउंट भी कुछ ज़्यादा सही है नहीं, क्योंकि हेलेना टारगेरियन उस टाइम पर वहाँ पर थी नहीं जब उन दोनों को फांसी दी गई, तो इसने उनको तो देखा है नहीं। अब हिस्ट्री का एक और अकाउंट इसकी डेथ के बारे में अपन को बताता है कि जब हेलेना टारगेरियन मरी थी उससे जस्ट पहले क्या हुआ था कि इसके कमरे के अंदर माइसीरिया द वाइट वॉर्म आई थी। वैसे हेलेना इतने दिनों से मेंटल इंस्टेबल थी तो इसको सही से मालूम नहीं था इसका बेटा मेलोर मर चुका है बीटर ब्रिज के वहाँ पर। तो यहाँ पर आके वाइट वॉर्म जानबूझ के इसको परेशान करने के लिए मेलोर के मरने की कहानी फुल डिटेल में इसको बताती है कि किस तरह तेरे बेटे को मार दिया गया। तो हेलेना टारगेरियन पहले से तो वेंडी थी, जब उसने ये कहानी सुनी तो वो डापा चुक हो गई और वहाँ से आत्महत्या कर ली। अब ये सारी बात तो अकाउंट्स की रही कि कोई अकाउंट ये बताता है, कोई अकाउंट वो बताता है, लेकिन Kingslanding के नॉर्मल जनता ने जो बात सुनी वो इन सबसे बिल्कुल डिफरेंट थी। धीरे धीरे हेलेना टारगेरियन के मरने की खबर हर एक ब्रोथल, हर एक इन, हर एक जगह, पूरे Kingslanding में हर एक जगह पर फैल गई। और अब तो सब लोगों को मालूम था कि हेलेना के साथ में इन ब्लैक्स ने ऐसा किया तो डेरोन द डेरिंग जल्द आता ही होगा अपने ड्रैगन्स और आर्मी को लेकर यहाँ पर। अब नॉर्मल लोगों को जो Kingslanding में कहानी पता चलती है वो कुछ ऐसे थी। क्वीन रेनीरा हेलेना टारगेरियन को बिल्कुल पसंद नहीं करती थी। रेनीरा नहीं चाहती थी कि डेरोन द डेरिंग यहाँ पर आएगा और जब इसका डाउनफॉल होएगा वो हेलेना टारगेरियन देखे और खुश होवे।
इसलिए उसने सर लूथर लूजेंट, जो उसके lord commander of gold cloak है, उसको भेजा और फिर वो आया इसके कमरे के अंदर हेलिना के और इसको खिड़की के अंदर से पकड़ के बाहर फेंक दिया, जहाँ पर नीचे आयरन स्पाइक्स थे, यानी कि भाले, जिसके लगने की वजह से हेलिना मर गई। मरते समय हेलिना के मुंह से एक शब्द भी नहीं निकला, क्योंकि एक भाला उसके गर्दन के अंदर से निकल गया था इसलिए। अब ये कहानी कौन फैला रहा था, तो इसके बारे में कुछ लोगों ने लिखा है कि वो शीफर्ड नहीं था जो रेनिरा के खिलाफ ही बोलता था। उस बंदे ने ये कहानी खुद ही बनाई और उसके बाद में सबको सुनाने लग गया। अब उसकी पॉपुलैरिटी तो बहुत थी, कॉबलर स्क्वायर पूरा उसी के पॉपुलर लोगों से भरा हुआ रहता था, तो उसने सबको ये कहानी सुना दी और उसके बाद में पूरे Kingslanding में ये कहानी फेमस हो गई। लेकिन मशरूम कहता है ये कहानियाँ वही बंदा बना रहा है जो अफवाह इकट्ठी करता है, यानी कि लैरेस्टोंग। दरअसल लैरेस्टोंग जब ग्रीन्स के लोगों को पकड़ा था तब यहीं पे कहीं पे गायब हो गया था। बहुत सारे लोग कहते वो हाउस बराथियन के पास में चला गया, लेकिन मशरूम के अकॉर्डिंग वो कहीं पे भी नहीं गया, यहीं पे Kingslanding में रहता था नॉर्मल लोगों के साथ में और बस अपना काम बखूबी से कर रहा था, रेनिरा के खिलाफ लोगों को कर रहा था, ऐसे फालतू फालतू अफवाहें फैला रहा था। हिस्ट्री में कुछ लोग इसके ऊपर बहस भी करते हैं कि क्या रेनिरा सच में हेलिना को मरवा भी सकती है, क्योंकि रेनिरा और हेलिना के बीच में ऐसे कोई लड़ाई थी, ऐसा कुछ था ही नहीं। हेलिना तो एक दुखी प्राणी थी जो जेरस के मरने के टाइम से अभी तक बिल्कुल मेंटल अनस्टेबल थी, तो उससे रेनिरा को क्या खतरा हो सकता है, रेनिरा क्यों मरवाएगी उसको? अगर रेनिरा मरवाना ही चाहती तो ये उसको मरवाती जो इसके ऊपर हंसती है, यानी कि एलिसेंट हाईटावर। और जो Kingslanding के लोगों के अंदर ये जो बात फैलाई है कि लूथर लूजेंट ने उसको जाकर मारा, ये बात बिल्कुल गलत है, क्योंकि जिस टाइम पर हेलिना टारगेरियन मरी थी उस टाइम पर लूथर लूजेंट सिटी वॉच के एक गेट के ऊपर अपने 300 सोल्जर्स के साथ में खाना खा रहा था, तो पक्का उसने तो मारा है नहीं। पर अब क्या ही कर सकते हैं, नॉर्मल लोग तो पहले से एंटी रेनिरा थे, अब उन्होंने ये और कहानी सुनी तो उनके जज्बात और ज़्यादा हो गए। उस रात को हर किसी के ज़बान पर केवल यही बात थी कि क्वीन हेलिना का मर्डर किया गया है रेनिरा के द्वारा। रेनिरा द रिल्म डिलाइट, जिसको पूरे Kingslanding और वेस्टरोस पसंद करता था, लेकिन अब धीरे धीरे पूरे Kingslanding के लोग इसके अपोजिट हो गए थे। हेलिना टारगेरियन किसी के लिए ख़राब नहीं थी, Kingslanding के लोग उसको अपनी प्रिंसेस मानते थे और उसे प्यार भी करते थे। नॉर्मल जनता अभी तक ये नहीं भूली थी कि किस तरह रेड और चीज़ ने चोरी छिपे आए और जेहरस को मार डाला। इसके बाद में इन्हीं ब्लैक्स ने बिटर ब्रिज के वहाँ पर प्रिंस मेलोर को मार डाला और अब उनकी माँ हेलिना को भी मार दिया। तो अगर तुम समझ रहे हो तो सारे के सारे सेंटिमेंट्स लोगों के ग्रीन्स की तरफ हो गए थे। कहा जाता है हेलिना टारगेरियन जिस रात को उस खिड़की से कूद के नीचे की साइड मरी थी, जस्ट उसी टाइम ड्रैगन पिट के अंदर ड्रीमफायर को भी कुछ अलग ही महसूस हुआ। अब ड्रैगन पिट के अंदर से ड्रीमफायर देख तो नहीं सकता था कि हेलिना टारगेरियन कहाँ है या फिर उसको मरी है, लेकिन पता नहीं ड्रैगन राइडर और ड्रैगन के बीच में क्या बॉन्डिंग होती है कि इसको भी पता चल गया और इसने एक बहुत ज़ोर की दहाड़ मारी जिससे पूरा ड्रैगन पिट धूज गया। फिर ये जिन चैन से बंधा हुआ था उन चैन्स को अपनी तरफ खींचा, लेकिन चैन्स मजबूत थी इसलिए उनको ये तोड़ नहीं पाया। इसने कई बार आसमान में आग उगली। इसकी हरकतों को देखकर ड्रैगन कीपर्स को भी मालूम हो गया कि कुछ न कुछ तो गलत हुआ है रेड कीप के अंदर।
जब हेलेना की मरने की खबर उसकी माँ यानी कि एलिसेंट हाईटावर को पता चली तो वो बहुत ज़्यादा रोने लग गई और दुखी हो गई। उसने दुख से अपने कपड़े फाड़ दिए और रेनीरा और सारे ब्लैक्स को गालियाँ देने लगी, इनको कई सारे श्राप भी दिए। अब ये कपड़े क्यों फाड़ रही थी? तो ऐसा होता है कि वेस्टरोस के अंदर और शायद इन अंग्रेज़ों के इधर भी ऐसा ही होता होगा कि जब लोग दुखी हो जाते हैं तब अपने कपड़े फाड़ देते हैं। ऐसा मैंने गेम ऑफ थ्रोन्स की बुक्स के अंदर भी पढ़ा था। जब टारगेरियंस चले गए थे, मतलब मैड किंग को मार दिया था, तब लोगों ने ऐसे कपड़े फाड़ दिए। पर ये एक फेक बात थी जो मास्टर इलीरियो बता रहा था विसरेस को। तो वापस तो फिलहाल अपन डीओडी के अंदर आ जाते हैं, जीओटी के अंदर जाने की ज़रूरत नहीं है। बस कपड़े फाड़ना ये लोग उस टाइम पर करते हैं जब ये बहुत ज़्यादा दुखी हो जाते हैं, किसी की मौत वगैरह हो जाती है तब। लोगों द्वारा कहा जाता है Kingslanding की सबसे ख़राब रातों में से ये वाली रात होगी। दिन के अंदर उन नाइट्स को फांसी की सज़ा दी गई। शाम को हेलेना टारगेरियन ने आत्महत्या कर ली और इसके बाद में रात को एक खूनी दंगा शुरू हुआ Kingslanding के अंदर। अब हुआ यूँ था कि Kingslanding के अंदर डर और आतंक का माहौल तो लोगों में कब का ही बना हुआ था। इस रात को इनको कारण भी मिल गया तो बस फ्लिया बॉटम के उधर दंगे होने शुरू हो गए। दंगे करने वाले कोई और लोग नहीं थे, आम लोग ही थे जो कि शॉप वॉप चलाते थे, नॉर्मल लोग थे, जिनमें से कुछ लोगों ने दारू पी रखा था, कुछ गुस्से में थे और कुछ डरे हुए थे। लेकिन इनके दंगे फ्लिया बॉटम से जो शुरू हुए पूरे सिटी के अंदर फैल गए। ये सारे दंगाई ज़ोर ज़ोर से चिल्ला रहे थे, हेलिना और उसके बच्चों के साथ में गलत हुआ है, उनको जस्टिस दो। इन दंगाई लोगों ने सब्जियों के ठेले और बहुत सारे वैगन्स को पलट दिया, दुकानों को लूट दिया गया और कई सारे घरों को आग लगा दी गई। अब गोल्ड क्लोक्स आए और इनको शांत करने की कोशिश की। जब ये लोग नहीं माने तो गोल्ड क्लोक्स ने कुछ लोगों को इतना ज़्यादा पीटा कि उनको पीट पीट के उनसे खून निकाल दिया। लेकिन आज ये दंगाई कुछ ज़्यादा ही जोश के अंदर थे। इन्होंने उल्टा गोल्ड क्लोक के लोगों के ऊपर पत्थर फेंक दिए और जो गोल्ड क्लोक के सैनिक घोड़े के ऊपर बैठ रखे थे उनको खींच खींच के नीचे गिरा दिया और उनको मारने पीटने लग गए। अब होता कुछ यूँ है कि Kingslanding के अंदर बहुत सारे लॉर्ड्स हर टाइम रहते ही है। यहाँ पर मास्टर ऑफ कॉइन वगैरह बहुत सारे लोग होते हैं, बाकी नॉर्मल लोग भी होते हैं, वो हमेशा Kingslanding के अंदर ही रहते हैं। लेकिन सबके सब लोग रेड कीप के अंदर नहीं रहते हैं। रेड कीप थोड़ा हाई सिक्योरिटी वाला महल होता है जो सबसे अलग साइड पर है। उसके अंदर केवल राजा रानी और उनकी पर्सनल फैमिली रहती है। तो Kingslanding के अंदर एक महल दे रखा होता है एक लेडी डार्ला को। ये प्रदर्शनकारी उसके वहाँ पर भी पहुँच जाते हैं। प्रदर्शनकारी फुल गुस्से में और दारू में धुत होते हैं। ये लोग उस कासल के अंदर घुस के लेडी डार्ला का रेप करने के लिए आए होते हैं, लेकिन लेडी डार्ला डेडिंग्स का भाई इनके बीच में आ जाता है और अपनी बहन को प्रोटेक्ट करते हुए मारा जाता है। अब तुम्हें याद हो तो लॉर्ड बार्थिमस केल्थिकार मास्टर ऑफ कॉइन ने बहुत ज़्यादा टैक्सेस लगाए थे और सबसे ज़्यादा टैक्स तो व्यापारियों के ऊपर था। अब इन टैक्सेस के अकॉर्डिंग यूँ था कि बहुत सारे जहाज़ इस सिटी से कहीं पे भी व्यापार करने के लिए नहीं जा सकते जब तक कि वो रेनीरा और क्राउन को टैक्स नहीं दे देवे। व्यापारियों के पास में पहले से तो पैसा आया नहीं था क्योंकि इन्हीं ब्लैक्स ने पूरे गुलेट को ब्लॉक कर रखा था। इसके अलावा शिप के रख रखाव में भी तो पैसा चाहिए होता है और थोड़ा बहुत टैक्स तो इन्होंने एगोन सेकंड को दे दिया होता है। इसलिए लॉर्ड बार्थिमस के नए रूल्स को ये फॉलो नहीं कर पाते और कई सारे शिप्स अभी भी यहीं पे पड़े हुए होते हैं।
जब व्यापारी और शिप पे नॉर्मल काम करने वाले लोग होते हैं, वो देखते कि शहर के अंदर दंगे तो हो रही है तो हम भी अपनी शिप लेके यहाँ से निकल जाते और कहीं कहीं व्यापार करके आ जाएंगे। ये लोग बस मौके का फ़ायदा उठाना चाहते होते हैं। लेकिन ये सब लोग जब रिवर गेट की तरफ जाते जहाँ पर कि उनके शिप होते थोड़ी दूर, वहीं पर उनको रास्ते में सर लूथर लूजेंट और उनके 400 गोल्ड क्लोक्स मिल जाते हैं। अब इन लोगों के पास में शिप को ले जाने की परमिट तो होती नहीं है, तो गोल्ड क्लोक इनको जाने ही नहीं देते। यहाँ पर गोल्ड क्लोक और इन नॉर्मल लोगों के बीच में क्लैश हो जाता है। इन लोगों का टकराव बहुत ज़्यादा तगड़ा था, जिसके अंदर इन्होंने रिवर गेट का आधा गेट तोड़ दिया। लेकिन थोड़ी देर तक खूनी झड़प के बाद में सौ लोग मारे जाते हैं और उन सौ में से पच्चीस लोग तो गोल्ड क्लोक के होते, बाकी नॉर्मल लोग। अब ये Kingslanding के दंगे किसी एक ही जगह पर नहीं हो रहे थे, पूरा का पूरा Kingslanding सुलग रहा था। ये प्रदर्शनकारी लोग जहाँ पर लॉर्ड बार्थिमस केल्थिकार रहते होते, उनके घर के वहाँ पर भी चले जाते हैं। अब लॉर्ड बार्थिमस केल्थिकार तो मास्टर ऑफ कोइन है, तो इसके लिए इनको प्रोटेक्ट करने के लिए इनके घर के ऊपर रेनिरा ने छः गार्ड्स को तैनात किया होता है। ये छः गार्ड्स लॉर्ड केल्थिकार को प्रोटेक्ट करने के लिए हमेशा यहीं पे रहते हैं। इसके अलावा कुछ एक सर्वेंट्स भी होते हैं जो केल्थिकार के घर पे रहते होते हैं। लेकिन जब भीड़ इनके घर के यहाँ पर आ जाती है तो वो सारे गार्ड्स डर जाते हैं और लॉर्ड बार्थिमस को प्रोटेक्ट करना तो दूर की बात, कुछ लोग तो कहते हैं कि वो प्रदर्शनकारी के अंदर ही मिल गए थे और उल्टे इसको मारने के लिए आ गए। अब इसी टाइम पर इस घर के यहाँ पर एक आर्थर केल्थिकार होता है जो कि पंद्रह साल का लड़का होता है। वो अपनी तलवार लेके बीच रास्ते में आ जाता है प्रदर्शनकारी के और बार्थिमस के बीच में। कई देर तक उसकी और दंगाइयों की झड़प चलती है, जिसके अंदर ये बंदा तो थोड़ा नाइट होता है तो उन लोगों को मार पीट के वहाँ से भगा रहा होता है। कई सारों को ये अपनी लंबी तलवार से काट भी डालता है, लेकिन आखिर ये कितनी देर तक टिक पाता। होता यूँ है कि केल्थिकार के घर के अंदर जो सर्वेंट्स होते हैं उनमें से एक सर्वेंट लड़की होती है, वो गद्दार निकलती है। वो पीछे से जाकर केल्थिकार के गेट्स खोल देती है, जिससे कि प्रदर्शनकारी पीछे से घूम के आ जाते हैं बहुत सारे। और वो लोग जो आर्थर केल्थिकार सामने की तरफ लड़ रहा है, इसके पीछे की तरफ आ गए, इसके पीठ के अंदर एक भाला घुसा देते हैं और इसको मार डालते हैं। अब आर्थर केल्थिकार मर गया तो बारी थी बार्थिमस केल्थिकार की। अब इसको मारने वाले थे लोग, पूरी भीड़ घर के अंदर घुस जाती है। अब इतनी देर आर्थर केल्थिकार लड़ रहा था जितने बार्थिमस केल्थिकार यहाँ से निकल जाता है और अस्तबल की तरफ चला जाता है, यूँ कि कोई घोड़ा मिल जाएगा तो मैं बस यहाँ से भाग के निकल जाऊँ। लेकिन ये अस्तबल में जाके देखता है तो वहाँ के सारे घोड़े या तो मार दिए जाते हैं और कुछ को तो लेके लोग भाग जाते हैं। अब यहाँ पर ये प्रदर्शनकारियों की पकड़ में आ जाता है। पूरे सिटी के अंदर इसी ने सबसे ज़्यादा टैक्सेस लगाए होते हैं और लोग इसके टैक्सेस की वजह से बहुत परेशान होते हैं। अब ये मास्टर ऑफ कोइन है तो इसके पास में बहुत सारा पैसा होगा, यही सोच के लोग इसको टॉर्चर करना शुरू करते हैं। अब ये उन दंगाइयों को पैसा देता है या फिर नहीं, ये तो हिस्ट्री में सही से नहीं लिखा गया है। लेकिन यहाँ पर एक आदमी होता है, वो कहता है कि ये मेरा कॉक टैक्स अभी तक पे नहीं कर पाया, इसलिए मैं इसको मार रहा हूँ। दरअसल ये इसके ऊपर एक मौक होता है, यह मजाक उड़ा रहा होता है बार्थिमस का, क्योंकि बार्थिमस ने इतने अलग अलग टाइप के टैक्स लगा दिए थे कि लोग परेशान हो गए थे। अब मतलब कि बास्टर्ड होगा उसका भी टैक्स लगता था, कोई बंदा बास्टर्ड भी नहीं कर सकता, इसलिए वो इसका मजाक उड़ाते हुए कहता है कि ये मेरा कॉक टैक्स पे नहीं कर पाया, इसलिए मैंने इसको मार दिया।
पूरे शहर के अंदर दंगे हो रहे थे, लेकिन कॉबलर स्क्वायर की तो बात ही अलग है। यहाँ पर बहुत सारे लोग एक जगह पर इकट्ठे थे और वो शीपहर्ड फुल गुस्से में अपनी स्पीच दिए जा रहा था। वो बारंबार कहे जा रहा था, हमारी तबाही या फिर हमारी मौत नज़दीकी है, बस एक या दो दिन दूर। उसकी स्पीच काफ़ी ज़्यादा प्रभावशाली थी। वो कुछ प्रूफ्स भी दे रहा था अपनी बातों को प्रूव करने के लिए। वह कह रहा था, अब हमें सेवन गॉड्स का गुस्सा झेलना पड़ेगा। वह कह रहा था, ये जो अननेचुरल क्वीन आयरन थ्रोन के ऊपर बैठी हुई है, ये इसके बिल्कुल लायक नहीं है। इसके होठ तुम्हें पता है लाल क्यों है? इसके होठ हमारे स्वीट सिस्टर के खून में लाल हो गए, यानी कि हेलिना टारगेरियन को मारने की वजह से। अब बहुत सारी भीड़ इस शीपर्ड को सुन रही थी तो एक सेप्टा पीछे से आवाज़ दे के बोलती है तो फिर आप ही बता दीजिए, इस तबाही से बचने का उपाय क्या है? अब सेप्टा तो सेवन गॉड में से मदर को मानने वाली औरत होती है, यानी कि पुजारीन, इसलिए शीपर्ड उसको आंसर देता है। शीपर्ड कहता है, मदर की मर्सी तुम्हें बचा सकती थी, लेकिन उसको तो तुमने उसी दिन बाहर भेज दिया, जब तुमने अपने प्राइड और लस्ट के मारे इन टारगेरियंस को अपने दिल में जगह दे दी थी। अब तुम्हारे लिए कोई आएगा तो वो केवल होगा स्ट्रेंजर, वो अपने काले घोड़े के ऊपर आएगा, उसकी आंखें दहक रही होगी, उसकी घोड़े की टापें बिजली की तरह दहक रही होगी और उसके हाथ में एक मशाल होगी। स्ट्रेंजर आएगा तुम्हारे सारे बुरे कर्मों को साफ करने के लिए और उसके साथ में मौत और तबाही आएगी। लेकिन जो उसके सामने झुक गया, अभी शीफर्ड अपनी बात कंप्लीट करता उससे पहले स्ट्रेंजर आ जाता है। मतलब कि इसकी बात पूरी कंप्लीट नहीं होती है कि जो स्ट्रेंजर के सामने झुक जाएगा उसको स्ट्रेंजर छोड़ेगा या फिर नहीं छोड़ेगा। इतने में ये वापस बीच में बोलने लग जाता है, सुनो, क्या तुम्हें घोड़ों की टापों की आवाज़ सुनाई दे रही है या फिर देखती हुई आग की? वो देखो, आग की मशाल लेके आ गया है। ही कम्स, ही कम्स। अब तो पूरी की पूरी भीड़ जो शीफर्ड का स्पीच सुन रही थी वो सारी भी पीछे की तरफ मुड़ के देखने लग जाती है और ज़ोर ज़ोर से चिल्लाती है, वो आ गया, वो आ गया, ही कम्स। अभी ये जो शीपर्ड अपनी स्पीच दे रहा था कॉबलर स्क्वायर पे दे रहा था और इसके सामने लगभग दस हज़ार लोगों की भीड़ सुनने के लिए आई थी इसको। पूरा कॉबलर स्क्वायर और वहाँ के आसपास की गलियाँ पूरी तरीके से लोगों से फुल थी। वहाँ पर कॉबलर स्क्वायर में हज़ारों लोगों के पास में मशालें होएगी जिससे आसपास में देखा जा सकता था। अब थोड़ी देर तक तो लोगों ने ऐसे ही कम्स, वो आ रहा है उसकी आवाज़ें की, लेकिन उसके बाद में जैसे जैसे वो आवाज़ें बढ़ने लगी लोगों ने बोलना बंद कर दिया और धीरे धीरे कॉबलर स्क्वायर में एक शांति का माहौल बन गया। मशरूम अपनी कहानियों के अंदर बताता है कि वहाँ पर कोई एक स्ट्रेंजर नहीं आया था, वो पूरे 500 स्ट्रेंजर आए थे। हुआ कुछ यूँ था कि ये सारे लोग लगभग दस हज़ार लोग एक जगह पर इकट्ठे होकर अशांति का माहौल बना रहे थे, इसीलिए सिटी वॉच के 500 सैनिक यहाँ पर आ गए थे। ये सैनिक यंग, ट्रेंड, डिसिप्लिन लोग थे जिन्होंने लंबे गोल्डन कलर के क्लॉक्स पहन रखे थे और अच्छी खासे आर्मर पहन रखे थे। इनके पास में एक छोटी सी तलवार और एक स्पेयर, एक ढाल था। अब सबसे पहले 40 यार्ड की ये गोल्ड क्लॉक के लोग एक ह्यूमन शील्ड बनाते हैं।
भीड़ सामने की तरफ होती है, ये लोग थोड़ी सी दूर अपनी शील्ड बनाते हैं। इन लोगों को कमांड कर रहा होता है sir Luther Lugent, lord commander of gold cloaks. Sir Luther ने भी अच्छा खासा आर्मर पहन रखा था और वो अपने वॉर हॉर्स के ऊपर था। उसके पास में एक लॉन्ग स्वॉर्ड थी। अब भीड़ में कुछ एक लोगों के लिए तो लूथर लूजेंट की बस एक झलक देखना ही काफ़ी थी डराने के लिए, और बाकी सौ की संख्या में भीड़ जब डर गई जब लूथर लूजेंट ने अपने गोल्ड क्लोक्स को कमांड किया कि पोजीशन संभालो। लेकिन फिर भी कॉबलर स्क्वायर के वहाँ पर अभी दस हज़ार लोग थे। अब वहाँ पर भीड़ इतनी ज़्यादा थी कि कुछ एक लोग जो समझदार लोग थे यहाँ से भागना चाह रहे थे गोल्ड क्लोक से बच के, वो भी बच के भाग नहीं पाए क्योंकि हर साइड इतने सारे लोग थे, पूरी भीड़म भीड़ हो रही थी, इसलिए कहीं पे भी नहीं जा पाए। कुछ लोगों ने आगे गलियों में जाने की कोशिश की लेकिन अपने आप को अंदर जकड़ा हुआ पाया। अब लोगों ने चिल्लाना शुरू कर दिया और एक दूसरे को गालियाँ देना, जोर का कोलाहल हो गया था वहाँ पर। सर लूथर लूजेंट कहते हैं, make way you bloody fools. फिर वापस सर लूथर दहाड़ के कहता है, go home, no harm will come to you, go home, we only want this shepherd. यानी कि ये जो इतनी सारी भीड़ इकट्ठा हो रही है, सब अपने घर पे चले जाओ, हमें तुम्हारे से कोई काम नहीं है, कोई हार्म नहीं आने वाला है तुमको, हमें बस इस शीपर्ड को पकड़ के ले जाना है। अब यहाँ पर हिस्ट्री में कई सारे अकाउंट्स बने हुए कि वहाँ पर सबसे पहले कौन मरा था। कुछ लोग कहते हैं वहाँ पर भीड़ बहुत ज़्यादा थी और जो गोल्ड क्लोक ने एक लाइन बनाई थी, ह्यूमन शील्ड बनाई थी, उसमें उन्होंने अपने बालों को आगे की तरफ कर रखा था। तो वहीं पे कोई बेकर यानी कि बेकरी में काम करने वाला आदमी था, वो थोड़ा सैनिकों के पास में आ जाता है और उसको पीछे से कोई धक्का देता है इतनी सारी भीड़ में, तो उसके पेट के अंदर वो स्पेट चला जाता है यानी कि भाला। इस चीज़ का पता उसको भी सही से नहीं चलता है। जब वो नीचे की तरफ देखता है तो उसके पेट के अंदर से भाला घुसा हुआ होता है और थोड़ी देर के बाद में उसकी डेथ हो जाती है। लेकिन अगर दूसरे हिस्ट्री अकाउंट की बात करें तो वहाँ पर सबसे पहले एक छोटी सी लड़की मरी थी। वो सर लूथर लूजेंट के घोड़े के नीचे आ गई थी और कुचला के मर गई। पर जो कुछ भी हो, थोड़ी देर में उस भीड़ के अंदर से एक पत्थर आता है जो एक गोल्ड क्लोक के सिर के ऊपर लगता है, आँख के ऊपर, और धीरे धीरे वहाँ पर बैटल जैसी कंडीशन खड़ी हो जाती है। लोग ज़ोर ज़ोर से चिल्ला रहे थे और एक दूसरे को गालियाँ दे रहे थे। भीड़ गोल्ड क्लोक के ऊपर लाठियाँ मार रही थी और पत्थर। अब ये जो कॉबलर स्क्वायर का एरिया होता है ये क्या पूरा गलियों में होता है, तो आसपास में बहुत सारे मकान भी होते हैं और वहाँ पर क्या बहुत सारे लोग उस शीपर्ड की स्पीच सुनने के लिए आए होते हैं। तो घरों के अंदर भी उसके ऊपर की साइड में उसके फॉलोअर्स चढ़े हुए होते हैं। तो कुछ एक लोग जो घरों के अंदर होते हैं वो वहाँ से ऊपर से चीज़ें फेंकनी शुरू कर देते गोल्ड क्लोक के ऊपर। एक आदमी तो ऊपर से एक मशाल फेंक देता है गोल्ड क्लोक के ऊपर, जिससे कि उस सैनिक का गोल्ड क्लोक जल जाता है और धीरे धीरे वो पूरा जलना शुरू हो जाता है। अब इतने सारे दस हज़ार लोगों की भीड़ के अंदर ये जो लूथर लूजेंट और उसके गोल्ड क्लोक होते हैं ये तो इस तरफ होते हैं, और जो शीपर्ड होता है मेन जो स्पीच दे रहा है वो सबसे बीच में होता है। उसने भी देख लिया होता है कि लूथर लूजेंट उसी को पकड़ने के लिए आ रहे हैं, तो वो पतली गली से वहाँ से निकलने की कोशिश करता है।
लेकिन सर लूथर लुजेंट उसको यहीं से देख लेते और ज़ोर से चिल्लाते, सीज हिम, उसको पकड़ लो। फिर लॉर्ड कमांडर अपने घोड़े को उस भीड़ में से पार करते हुए आगे की तरफ बढ़ाते। इनके घोड़े के पीछे इनके सारे गोल्ड क्लोक्स चल रहे थे। ये बस आगे जाकर उस भाग रहे शीपर्ड को पकड़ना चाह रहे थे। भीड़ बहुत ज़्यादा थी, फिर भी गोल्ड क्लोक के सैनिक जैसे तैसे करके अपना रास्ता बना रहे थे और ज़्यादा कोई बीच में आ रहा था तो उसको मार रहे भी थे। शीपर्ड के कई सारे फॉलोअर्स ज़ोर ज़ोर से चिल्ला रहे थे और उनके पास में जो भी वेपन थे, उनके पास में कुछ ख़राब तलवारें थी, जंग लगी हुई या फिर लकड़ियाँ और छोटे डेगर्स थे, उसी के साथ में वो गोल्ड क्लोक के ऊपर अटैक कर रहे थे। लेकिन गोल्ड क्लोक के जो आदमी होते हैं वो यंग, स्ट्रॉन्ग और वेल डिसिप्लिन्ड होते हैं, उनको लड़ने वड़ने का फुल एक्सपीरियंसड होता है। फिर भी जैसे तैसे करते हुए गोल्ड क्लोक के सैनिक और सर लूथर लुजेंट उस भीड़ में से आगे की तरफ बढ़ रहे थे। अब वैसे तो इन सैनिकों ने अपने हाथ के अंदर शील्ड ले रखी थी और इन कॉमन लोगों से बचने के लिए उस शील्ड को लोगों की तरफ कर रखा था, लेकिन फिर भी कुछ एक लोग आके उनसे लड़ने की कोशिश कर ही लेते थे और उनको वो मारते हुए जा रहे थे। गोल्ड क्लोक की सेना जहाँ से भी आगे की तरफ बढ़ती वहाँ पर पीछे मरे हुए लोग पड़े होते थे। पर फिर भी गोल्ड क्लोक के ये स्ट्रॉन्ग लोग कितनी देर तक टिके रहते, आखिर है तो ये भी 500 लोग ही है और सामने वो लोग 10,000 लोग थे। थोड़ी देर बाद में एक गोल्ड क्लोक का सैनिक नीचे की तरफ गिर जाता है। वहाँ पर बिल्कुल भगदड़ जैसा माहौल था। कुछ एक लोग वहाँ से भागने की कोशिश कर रहे थे तो कुछ एक नॉर्मल लोग गोल्ड क्लोक के ऊपर अटैक कर रहे थे। वे ज़ोर ज़ोर से गालियाँ दे रहे थे और गोल्ड क्लोक के ऊपर अपने हाथ में जो भी चीज़ें होती थी, स्टोन्स, ख़राब तलवारें, डेगर्स, उन सबसे अटैक कर रहे थे। कुछ कॉमन लोग तो इवन अपने दांतों से और जो बालकनीज में ऊपर की तरफ घरों में चढ़े हुए थे वो वहाँ से गमले फेंक रहे थे और कुछ टाइल्स, पत्थर, ऊपर से कई सारी चीज़ें इन गोल्ड क्लोक के सैनिकों के ऊपर मार रहे थे। धीरे धीरे जो गोल्ड क्लोक और नॉर्मल लोगों का संघर्ष बैटल जैसा था, अब वो एक दंगे में बदल गया और थोड़ी देर बाद में एक नरसंहार में। अब गोल्ड क्लोक के सैनिक उस भीड़ के बिल्कुल बीचों बीच में थे। उन्होंने अपने आप को चारों तरफ से घेरा हुआ पाया। भीड़ इतनी ज़्यादा थी और वो लोग गोल्ड क्लोक के ऊपर धक्के दे रहे थे, कोई लोग मारने की कोशिश कर रहे थे। इतनी ज़्यादा भीड़ थी कि गोल्ड क्लोक के सैनिक अपनी तलवारों को निकाल के सही से वार भी नहीं कर पा रहे थे। कुछ एक सैनिकों के तो जो हाथ में तलवार या फिर भाला था, उसका जो तीखा वाला पॉइंट होता है वो उन्हीं के शरीर के अंदर घुस गया, क्योंकि इतनी ज़्यादा धक्का मुक्की हो रही थी और इस तरह कुछ एक सैनिक मर गए। तो बाकी सैनिकों के ऊपर उन भीड़ ने अटैक कर दिया और उनको टुकड़े टुकड़ों में मार दिया। कई सारे सैनिकों को पैरों के अंदर कुचला गया, उनको इतनी ज़्यादा लातें मारी गई कि वो वहीं के वहीं मर जाए। इवन जो सर लूथर लार्जेंट होते, lord commander of gold cloaks, वो भी इन सब चीज़ों से बच नहीं पाए।
एक आदमी दौड़ता हुआ आया और उनके हाथ से उनकी लॉन्ग स्वॉर्ड छीन ली। कुछ एक लोगों की भीड़ उनकी तरफ आई और उनके घोड़े के ऊपर से ज़बरदस्ती उनको नीचे गिरा दिया गया। उसके बाद में उनको लकड़ियों से और पैरों से इतना ज़्यादा मारा गया, पीट पीट के उनका हेलमेट और उनका सर दोनों ही तोड़ दिए। उनके सर के ऊपर इतनी ज़्यादा चोटें की गई कि दो दिन के बाद में उनकी लाश को इकट्ठा करने के लिए जो गाड़ी आती है, ब्लैक्स ने गाड़ी भेजी थी दो दिन के बाद में इस इवेंट के, जिसके अंदर मरे हुए जो भी गोल्ड लोग, जो भी सम्मानित लोग होते हैं, उन सब की लाशों को ले जाने के लिए। उस टाइम पर सर लूथर लोजेंट की शक्ल तो दिख ही नहीं रही थी, इतनी मार मार के ख़राब कर दी थी। इनके शरीर के हिसाब से अनुमान लगाया गया कि हाँ ये वही होगा। पर यह रात इतनी भी छोटी नहीं थी, हम इतनी जल्दी से इस रात को ख़त्म नहीं कर सकते। अब कुछ एक हिस्ट्री अकाउंट्स अपन को बाकी सिटी में क्या चल रहा था वो भी बताते हैं। पूरे शहर के अंदर अफरा तफरी का माहौल था, दंगे भड़क चुके थे और कानून व्यवस्था का कुछ नाम नहीं था। गोल्ड क्लोक पहले से थे नहीं और जो थे वो भी इतनी सारी भीड़ को एक साथ में कंट्रोल नहीं कर सकते थे। लोग कई सारे लोगों का ग्रुप बनाकर एक साथ में घूम रहे थे और उल्टे सीधे काम कर रहे थे। अब यहाँ पर एक आदमी होता है जिसका नाम होता है when the tenor. इसके पास में कहीं से वाइट हॉर्स आ जाता है। दरअसल दरअसल वो जो केल्थिगार को मारा था, लॉर्ड केल्थिगार को, वो इसी ने मारा था। उसी के अस्तबल के अंदर एक वाइट घोड़ा होता है जिसको ये ले लेता है और अभी उसके ऊपर बैठ के घूम रहा होता है। इसके पास में अभी लॉर्ड केल्थिगार का सिर होता है और उनके कुछ एक अवशेष जिनको दिखा दिखा के ये सबके सामने चिल्ला के बोल रहा था, अब कोई भी टैक्स नहीं है, सारे टैक्स ख़त्म। इधर ब्रोथल्स और स्ट्रीट ऑफ सिल्क के अंदर तो अलग ही चीज़ चल रही थी। यहाँ पर सारे हॉर्स रहती है तो वो अपना एक अलग ही नया किंग डिक्लेयर कर देती है। यूँ कि रेनीरा आयरन थ्रोन पर बैठने के लिए लायक नहीं है, असली किंग हमारे पास में है। होता कुछ यूँ है कि वाइट कलर के बालों वाला एक छोटा सा लड़का होता है यहाँ पर, जिसका नाम होता है गेमन, जो कि लगभग चार साल का होता है। शायद अपन ने जो शो के अंदर देखा था ब्रोथल्स के अंदर, वो यही लड़का होता है। शक्ल और इसके नाक नक्शे देख के पता चल सकता है कि ये एगोन सेकंड का वास्टर लड़का है। अब इन हॉर्स ने तो अपना राजा नया डिक्लेयर किया ही था, इसके अलावा भी Kingslanding में एक और जगह नया राजा का क्लेम आ रहा था। हुआ कुछ यूँ कि एक नाइट था Kingslanding के अंदर जिसका नाम था परकिन द फ्ला। उसके पास में उसका खुद का एक स्क्वायर होता है, उसको वो राजा डिक्लेयर कर देता है। स्क्वायर यानी कि अपने साथ में या फिर राजा के साथ में जो छोटे मोटे फॉलोअर्स चलते हैं उनमें से एक। तो यहाँ पर इस नाइट सर परकिन के एक स्क्वायर होता है, उसी को ये राजा डिक्लेयर कर देता है। फिलहाल ये लड़का अभी सोलह साल का होता है और सर परकिन सबको चिल्ला चिल्ला के बोल रहा होता है, किंग विसरेस का असली लड़का और बचा हुआ लड़का यही है, तो उत्तराधिकार के हिसाब से सबसे पहले आयरन थ्रोन इसको मिलना चाहिए। अब वेस्टरोस के अंदर एक नियम होता है कि एक नाइट ही दूसरे को नाइट बना सकता है। जैसा कि तुमने शो के अंदर भी देखा था गेम ऑफ थ्रोन्स में, जेमी लेनिस्टर बनाता है उस ब्रान ऑफ टार्थ को। तो सर परकिन तो खुद एक नाइट है, तो ये दूसरे किसी को नाइट बना सकता है। तो ये डिक्लेयर कर देता है, जो कोई भी हमारे असली राजा और विसरेस के असली लड़के इसको सपोर्ट करेगा उसको मैं नाइट बना दूंगा।
फिर होना क्या था, हर कोई नॉर्मल सैनिक, स्वेल स्वॉर्ड, कोई चोर हो या फिर कोई कसाई का लड़का, हर कोई आने लग गया नाइट बनने के लिए और इनकी सेना में शामिल होने के लिए। ये जो सर परकिंग नाइट होता है, इसका जो स्क्वायर होता है उसका नाम होता है ट्रस्टन, ऐसा कुछ नाम होता है। तो ये सारे चोर उचक्के जो भी लोग नए नए नाइट बने होते हैं, ये सारे लोग कई सारे कटे फटे झंडे बना देते हैं, जिसके ऊपर ये जो नया किंग इन्होंने डिक्लेयर किया है ट्रस्टन, ऐसा कुछ नाम है, इसकी छाप लगी हुई होती है। पूरी सिटी लोलेस हो चुकी थी और कॉबलर स्क्वायर के अंदर बहुत ज़्यादा भीड़ और लाशें इकट्ठा हो गई थी। गोल्ड क्लोक के मेजोरिटी सारे सोल्जर जितने भी 500 आए थे उनमें से ज़्यादातर तो यहीं पे मर गए थे। और फिलहाल जो भीड़ थी वो वहीं पे चिल्ला रही थी और कुछ एक लोग ग्रुप बनाकर दुकानों को लूट रहे थे और घरों को तोड़ के अंदर घुस के लूट रहे थे। गोल्ड क्लोक्स के जो थोड़े बहुत सोल्जर्स इन सबसे बच गए थे वो भाग के वापस अपनी छावनियों के अंदर चले गए। एक समय पर जब Kingslanding की सारी गलियों के अंदर गोल्ड क्लोक घुमा करते थे और लोग उनके सामने आने से भी डरते थे, आज तो पूरी तरीके से उसका उल्टा और अव्यवस्था हो रही थी। पागल और आवारा लोग उन गलियों के अंदर घूम रहे थे और लोग दारू पी के वहाँ पर फालतू की माथाफोड़ी कर रहे थे। अब Kingslanding के अंदर क्या पूरे सात गेट्स होते हैं, तो वहाँ पर दो गेट्स होते हैं, एक होता है ओल्ड गेट और दूसरा होता है ड्रैगन गेट। वहाँ पर छावनियाँ बनी हुई होती है और कुछ एक गोल्ड क्लोक्स वहीं पे होते हैं पहरा देने के लिए। उनके कमांडर्स उनको कमांड करते हैं और वहाँ के आसपास में जो भी भीड़ इकट्ठा हो रही होती है उसको वो मारने पीटने के लिए जाते हैं। सर मेंड्रिक मेंड्रे, अगर तुम्हें याद हो तो वाइट हार्बर से वो जो लॉर्ड होता है वो खुद नहीं आता है, अपनी सारी सेना और अपने दो लड़कों को भेजता है। तो उनमें से एक लड़का होता है मेंड्रिक मेंड्रे। अब इसके पास में इसकी खुद की सेना होती है, तो ये सौ सोल्जर्स को अपने साथ में लेता है और सिटी में थोड़ी शांति व्यवस्था बनाने के लिए एक गेट की तरफ जाता है। पूरी सिटी के अंदर अशांति का माहौल था, तो टोरेन मेंड्रे जो मेंड्रिक मेंड्रे का भाई होता है वो भी अपने कुछ एक सोल्जर्स को लेता है और नीचे की तरफ सिटी में जाता है। अब ये जाता है तो नीचे की तरफ देखता है कि कुछ एक आवारा लोग और जो फिशर फोक के लोग होते हैं, नॉर्मल मछुआरे, चोर वगैरह, अपने हाथ में ख़राब तलवारों को लेके रखी होती है और डेगर्स होती है। उन सब के साथ में एक नाइट होता है जिसका नाम होता है परकिंग, अपन ने थोड़ी देर पहले बात की। और उन लोगों के पास में ट्राइस्टन के झंडे होते हैं जिसको उन्होंने अपना किंग डिक्लेयर किया होता है। अब यहाँ पर टोरेन मेंड्रे और ये जो ट्रस्टन के सारे फॉलोअर्स होते हैं इनके बीच में फ़ाइट होती है। इनकी खूनी झड़प बहुत देर तक चलती रहती है और इसके अंदर दोनों ही साइड के बहुत सारे लोग मरते हैं। लास्ट में जाकर टोरेन मेंड्रे को वापस रेड कीप की तरफ मुड़ने पड़ता है, शायद वो वहाँ पर जीता नहीं। आते समय जब वो रेड कीप में वापस पहुँचता है तब तक उसके लगभग 25% सैनिक जो उसके साथ में चले थे वो मरे जा चुके होते हैं। अब टोरेन मेंड्रे तो वापस लौट के आ गया, लेकिन क्वींस गार्ड का लॉर्ड कमांडर लूथर मार्ग्रेड वो जाता है अपने साथ में सौ सोल्जर्स को, नाइट्स को और मैन एट आर्म्स को लेकर फ्लिया बॉटम के अंदर। यूँ कि पूरे सिटी के अंदर दंगे हो रहे हैं तो मैं भी जाके थोड़े शांत करा देता हूँ।
वहाँ पर इसके जो सौ सोल्जर्स जाते, इसको कौन समझाए कि इसको वहाँ पर नहीं जाना चाहिए था। पूरी सिटी उल्टी हुई है। इसके गए हुए सौ सोल्जर्स में से आते टाइम केवल सोलह ही बच के आते और उसके अंदर लुथर मार्गरेट नहीं होता है, यानी कि इसको मार देते वहीं पे। अब थोड़ी रात हो चुकी थी और रेनीरा ने अपने शासनकाल का सबसे ख़राब समय को फेस कर रही थी। इतनी अव्यवस्था उसके शासनकाल में इससे पहले कभी नहीं हुई थी। मशरूम अपनी कहानियों में बताता है, जब क्वीन रेनीरा को इस बारे में बताया गया कि किस तरह लॉरेंट मार्गरेट, जो उसके lord commander of queen's guard थे, वो मारे गए, ये सुन के वो रोने लग जाती है। लेकिन क्वीन रेनीरा का दुख उसी क्षण गुस्से में परिवर्तित हो जाता है जब वो मैदान पुल के बारे में सुनती है कि मैदान पुल ने उसको धोखा दिया है और उन लोगों ने अब अपनी साइड चेंज कर वो ग्रीन्स के हो गए हैं। इसके अलावा जिस नेटल्स को मारने के लिए इसने मैदान पुल को बोला था, उसको उन्होंने वहाँ से भगा दिया है। और उस लड़की को यहाँ से भगाने में सबसे बड़ा हाथ इसी के क्वीन कॉन्सर्ट और इसके प्यारे डेमन टारगेरियन का था। अब ये सारी बातें सुनकर इसका दुख गुस्से में परिवर्तित हो जाता है। थोड़ी रात हो चुकी थी और क्वीन रेनीरा अपने आयरन थ्रोन के ऊपर बैठी हुई थी। माइसीरिया द वाइट वोम इसके पास में आके बताती है कि ये तो कुछ भी नहीं है, आपके शासन का अभी और ख़राब समय आने वाला है। वैसे माइसीरिया जो सिटी में दंगे हो रहे और अव्यवस्था हो रही है उसके बारे में बात कर रही होती है। थोड़ी रात तो हो चुकी थी, लेकिन शहर के अंदर कानून व्यवस्था पूरी तरीके से ठप हो चुकी थी और शहर में इतनी अव्यवस्था थी कि क्वीन रेनीरा को एक अर्जेंट मीटिंग रखनी पड़ी। ये अर्जेंट मीटिंग थ्रोन चैम्बर के अंदर रखी गई, जहाँ पर क्वीन रेनीरा अपने आयरन थ्रोन के ऊपर बैठी हुई थी और उस मीटिंग को लगभग सौ लोगों ने अटेंड किया। लेकिन थोड़ी देर बाद में वो मीटिंग ख़त्म हो जाती है और धीरे धीरे करके सारे के सारे लोग वहाँ से चले जाते हैं। उस हॉल के अंदर कोई बचता है तो सिर्फ क्वीन रेनीरा होती है और उसके बेटे और मशरूम होता है। फिर रेनीरा दुखी होते हुए मशरूम से कहती है, काश सारे आदमी तुम्हारी तरह लॉयल होते तो क्या चाहिए था। वैसे रेनीरा ये बात डेमन को याद करके बोल रही होती है, क्योंकि डेमन ने नेटल्स को भगा दिया तो इसके साथ में धोखेबाजी कर दी। इसके अलावा भी और भी बहुत सारे लोगों ने रेनीरा को धोखा दिया है, इसलिए दुखी होकर रेनीरा इसको ऐसा कह रही है। फिर रेनीरा कहती है, मशरूम मुझे तो तुम्हें हैंड ऑफ द क्वीन बना देना चाहिए। इस पर मशरूम हंसते हुए कहता है, नहीं आप तो मुझसे शादी कर लीजिए और मुझे क्वीन कॉन्सर्ट बना दीजिए हमेशा हमेशा के लिए। रेनीरा ये बात सुनती है तो वो भी हंसने लग जाती है। इतने बुरे समय में रेनीरा काफ़ी टाइम से हंसी नहीं थी और मशरूम ही उसके राज दरबार में एक ऐसा व्यक्ति था जो उसको हंसा सकता है। तो इस वीडियो को यहीं पे रोकते हैं। सही बताऊं तो क्वीन रेनीरा के शासनकाल के बुरी तरीके से एल लग चुके हैं। सबसे बड़ी गलती इसने ये कर दी कि जोश जोश में आके एडम वलूरन के ऊपर शक कर दिया। उसको भगाने के लिए कॉलस वलूरन अब जेल के अंदर चला गया है और उसके जेल के अंदर जाते ही फिफ्टी परसेंट सेना इसकी ख़त्म हो गई।
अब अगर सेना होती तो फिर गोल्ड क्लोक्स भी थोड़ा बहुत जोर लगा के जैसे तैसे उन सारे विद्रोहियों को और जो सिटी के अंदर दंगे कर रहे हैं उनको कंट्रोल करने में काम में आते हैं। लेकिन वो एक कहावत फेमस है ना, जनान वेंडी वगत आवे तो आपणो गनकड़ो आपणे माथे भौंका लग जावे। सेम चीज़ रेनीरा के साथ में हो रही है, इसके हर साइड से पत्थर रगड़ा चुकी है। मतलब तुम भी सोचो एक बार का, रेनीरा के लिए कितना खराब समय आ चुका है। डेमन टारगेरियन अभी मरा है और वो भी इसको धोखा दे के मरा है। इसकी 50 परसेंट सेना गायब है, गोल्ड लोग कुछ कर नहीं पा रहे और सिटी के अंदर इतना ज़्यादा दंगे फसाद हो रहे, सारे के सारे लोग इससे एंटी है। यहाँ से थोड़ी सी दूर थंबलटोन के वहाँ पर दो ड्रैगन्स और पूरी की पूरी बहुत बड़ी आर्मी बस यहाँ पर आने का वेट कर रही है। तो सारी की सारी कंडीशंस रेनीरा के बिल्कुल खिलाफ हो चुकी है। अगर कुछ अच्छा है तो वो ये है कि डेरोन टारगेरियन उस सेना को यहाँ पर ला नहीं पा रहा है और वो ग्रीन्स की सेना उसके कंट्रोल में भी है नहीं। बाकी तो सारी चीज़ें रेनीरा के जस्ट अपोजिट ही है। तो दरअसल जो पिछला वाला अध्याय हुआ जिसके अंदर एमंड वर्सेस डेमन हुआ था, उसके बाद में ये जो रेनीरा है इसके शासनकाल में ऐसे दंगे चलते रहते रात रात को। तो इस वीडियो के अंदर मैंने एक रात कवर की है और नेक्स्ट वीडियो के अंदर अपन अगली वाली रात कवर करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, धन्यवाद।